एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल BABA AYURVEDA में, जिसमें आपको आयुर्वेद से संबंधित जानकारियां बतलाई जाती है, जिन्हें आप हमारी वेबसाइट babaayurveda डॉट कॉम पर भी विस्तार पूर्वक प्राप्त कर सकते हैं। और आज की वीडियो हमारी एक ऐसी वनौषधि के बारे में है जो आज तक अपने गुणों के कारण किसी भी रोग या तांत्रिक प्रयोग में पराजित नहीं हुई है। शायद इसी कारण इसे अपराजिता कहते हैं। यह बहुवर्षी जीवी एक वनस्पति लता है। यह दो प्रकार की होती है, एक सफ़ेद दूसरी नीली, जो कि आप वीडियो में देख रहे हैं। नीले फूलों की बेल भी दो प्रकार की होती है, एक के एक हरे और दूसरी के दोहरे फूल लगते हैं। इसके पत्ते वन मूंग के पत्तों के समान पर उनसे कुछ बड़े और एक सीख पर सात सात लगते हैं। इसके फूल का आकार गाय के कानों के समान होता है, इसी से इसको गोकर्णी भी कहते हैं। इसकी कुछ बेलों पर नीले रंग के सुंदर फूल आते हैं, जिससे इसको विष्णुकांता भी कहते हैं। इसके फूल दो इंच लंबे और डेढ़ इंच चौड़े होते हैं। इसके फूल बहुत सुंदर और आकर्षक होते हैं और इसी से अनेक धनी और शौकीन लोग अपनी पुष्प वाटिकाओं में वितान बनाकर उस पर इस बेल को छाते हैं। इसके ऊपर मटर की फलियों के समान चपटी फलियां लगती है, जिसमें से उड़द के समान काले बीज निकलते हैं। आजकल के वैद्य काला दाना और अपराजिता के बीजों को एक ही वस्तु मानते हैं। तमिल भाषा के अंदर अपराजिता और काला दाना दोनों औषधियों के लिए एक ही नाम का प्रयोग हुआ है, मगर औषधीय कोश के रचयिताओं के मतानुसार ये दोनों अलग अलग वस्तुएं हैं। उनके मतानुसार काले दाने का गात्र एवं वर्ण रुक्ष और कृष्ण होता है। इसके विपरीत अपराजिता के बीजों का रंग कृष्ण और गात्र चिकना होता है। आयुर्वेदानुसार नीली कोयल स्निग्ध, त्रिदोष नाशक, ठंडी तथा बुखार, जलन, भ्रम और पिशाच बाधा, खूनी दस्त, उन्माद, खांसी, श्वास, कफ, कोढ़, जंतु और क्षय रोग को दूर करती है। नीले फूल वाली गोकर्णी में सफेद गोकर्णी के सभी गुण मौजूद रहते हैं। इसके अलावा यह कामोदीपक और पेचिश को ठीक करने वाली है। भयंकर वायु नलियों के प्रदाह में, श्वास में, जलोदर में तथा पेट के बट जाने में भी यह लाभ पहुंचाती है।
बात करें अपराजिता के उपयोग व फायदे की, जलोदर की स्थिति में अपराजिता की जड़, शंख पुष्पी की जड़, दंती मूल और नील की जड़, इन चारों औषधियों को 6 ग्राम की मात्रा में लेकर पानी के साथ पीसकर रस निचोड़कर 4 तोला गोमूत्र के साथ पिलाने से जल रेचक असर होकर जलोदर में आराम होता है। अपराजिता के बीजों को भूनकर उनका चूर्ण 1 ग्राम से 3 ग्राम तक देने से प्लीहा, लीवर की सूजन तथा जलोदर में चमत्कारपूर्ण लाभ होता है। अपराजिता की जड़ की छाल के सवरस को चावलों की धोवन और गौ के घी के साथ पिलाने से भूतोन्माद जैसी मानसिक बीमारी का नाश होता है। सूजन में अपराजिता की जड़ की छाल को जल में घोटकर पिलाने से लाभ होता है। जिनको भोजन करने के बाद पेट में दर्द होता है वो नीली अपराजिता की जड़ की छाल को 1 से 3 ग्राम तक शहद और घी की विषम मात्रा के साथ एक सप्ताह तक सेवन करने से परिणामशूल नष्ट होता है। पुरानी खांसी में अपराजिता की जड़ का सवरस 20 ग्राम ठंडे दूध के साथ पिलाने से पुरानी खांसी में लाभ होता है। इसके बीजों का रस नाक में टपकाने से आंदासीसी में फायदा होता है। सफ़ेद अपराजिता की छाल को दूध में पीसकर शहद मिलाकर पीने से गिरता हुआ गर्भ रुक जाता है। इसकी जड़ के चूर्ण को छाछ के साथ मिलाकर पिलाने से पीलिया रोग में लाभ होता है। इसके बीजों को पीसकर चिलम में रखकर धूम्रपान करने से हिचकी मिटती है। अंड वृद्धि में इसके बीजों को पीसकर गर्म कर लेप करने से अंडकोश की सूजन बिखर जाती है। सफ़ेद अपराजिता की जड़ को घिसकर घी के साथ सेवन करने से गलगंड में फायदा होता है। तो मेरी महान आत्माओं, ये थी अपराजिता की पहचान, गुण, दोष व उपयोग की जानकारी। आपको यह जानकारी कैसी लगी और आप इस लता के बारे में क्या जानकारी रखते हैं, कृपया कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, जो कि बिल्कुल फ्री है, क्योंकि हम इसी प्रकार की ज्ञानवर्धक महत्वपूर्ण जानकारी लाते रहते हैं। और स्वस्थ रहो, रोज लो, मौज लो।